तो देखो Falcon and the Winter Soldier के साथ कम से कम 4-5 नए Super Soldiers को इंट्रिडूस किया गया है Marvel Cinematic Universe में और इसलिए आज के वीडियो में हम Marvel Cinematic Universe में दिखाए गए Top 10 Super Soldiers को उनकी Power के बेसिस पे रैंक करेंगे और जानेंगे कौन है सबसे Strongest Super Soldier तो एक बात जो आपके दिमाग में यहाँ पर confusion create कर सकता है वो यह है कि Super Soldier Serum तो एक ही है तो मैं किस बेसिस पे रैंकिंग करवा रहा हूँ तो देखो Marvel Cinematic Universe में हमें सिर्फ एक Super Soldier Serum देखने को नहीं मिला A.K.A. The Captain America नमबर वन पे नहीं है इस लिस्ट में तो फिर कौन हो सकता है नमबर वन पे यह जाने के लिए वीडियो को एड़ तक देखना नहीं बोलना विडिश्रो करने से पहले मैं बता दूँ कि अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं एक शुआ आफो सब्सक्राइब बटन पर एक हल्क स्मैश मार दो और बिल्गुल भी देरी ना करो अर्थ के माईटियस्ट सब्सक्राइबर बनने में नमबर टैन इसाया ब्रैडली तो इसाया ब्रैडली स्टीव रोजोस के बाद दूसरा कैप्टैन अमेरिका और पहला ब्लैक कैप्टैन अमेरिका था इसे की देखके अंदेखा कर दिया था गोवर्मेंट ने उसके कलर की वो जैसे अब इसाया ब्रैडली को तो हमने एक्शन में नहीं देखा बड़ इसकी बैक्गरांड स्टोरी के अकॉर्डिंग स्टीव रोजोस के बाद इस बंदे पे सुपर सोल्जर सेरम ने अपना पॉस्ट्टू इफेक्ट दिखाया था इसाया ब्रैडली वर्ल्ड वर सेकंड के टाइम या कहा सकती हूँ के कोरियन वार के टाइम एक्ट्व था और बहुत सारे मिशन्स में पाट ले चुका था और इसी दोरान हमें पता चला कि इसाया ब्रैडली ने विंटर सोल्जर के साथ भी फाइट की थी और उसे अच्छी खासी ठक कर दी थी जैसा कि हमें बक्की और इसाया की बातों से पता चल रहा था बढ़ कुछ मिशन्स में काम करने के बाद गोर्मेट ने इसाया को एक लैब रैट की तरह यूज करना शुरूग कर दिया और उस पे तरह तरह के एक्स्परिमेंट्स करना शुरूग कर दिये नाबर 9 फ्लाइग समैशोर्स तो फ़ल्क अअधर विंटर सुल्जर में हमें फ्लैग समैशोर्स का एक पूरा ग्रूप दिखाया गया जिसमें 6 से साथ सुपर सुल्जर प्रेजट्स प्रेजन्त इन सब सुपर विलफॉर्ड नैगल के बनाए गए फिफ्ट वरजन अप स सुपर सोल्जर सेरम से पावस मिली थी बट इन में से कोई भी सुपर सोल्जर कुछ अमेजिंग फीट शो नहीं कर पाया शायद हो सकता है कि इन एक्सपीरियंस इट थे ज्यादा एक्सपोजर नहीं मिला था बट इनके लीडर कारली इन बाकियों से थोड़ी सी अलग थी जो के हम आगे डिसकस करेंगे नमबा एट विंटर सोल्जर इन सिवल वार तो सुपर सोल्जर होना काफी नहीं जब तक नाफ के पास फाइट ए बैटल ट्रेनिंगो और जब ये दोनों मिल जाता है तो एक डेडली कॉम्बिनेशन बन जाता है और इसी की परफेक्ट एक्जांपुल थे हाइटर के बनाए गए विंटर सोल्जर एक दिन हाइटर का दिमाग गोम गया और उनने बक्की के अलावा और नए विंटर सोल्जर बनाएने का प्रोग्रम शुरू किया और पूरे वर्ल्ड के सबसे डेडलियस्ट एसेसेसिंस क स्टूपर Σोल्जर से इंडेक्ट करके, उन्हें स्टूपर्सोल्यरस में चींज कर दिया, और इस स्टूपर्सोल्जरस का वर्जर्स डाक्टर आरनिम जोलो ने बनाया था, इस विंटर्सोल्जर टू पॉइंट्व फ्रोग्राम में चार नए आई तिंक चार नहीं पांच थे पांच नए विंटर सोलियोस को बनाया गया और उन्हें ट्रेंड किया गया बट इवेंचुली ये प्लैन हाइडरा पे बैकफायर करता है और सिवल वार में जीमो इन्हें मार डालता है उनके नीद में ही सुपर सोलियोस को चुराया था और इसे खुद पे और अपने साथियों पे यूज किया बागी फ्लैग स्मेशरस तो मुझे नॉर्मल ही लगे बट कारली के पास फाइल ट्रेंग और एक्स्परिन्स था जिसकी वजह से बागी फ्लैग समेशरस से जादा इंपैक्टफुल थ वो भी तब जब वो उसे मारना नहीं चाहती थी अपनी फाइटिंग स्किल से कार्ली ने फैलकन और जॉन वॉलकर दोनों को और पावर किया बट ध्यान रहे यहां जॉन वॉलकर सुपर सोलजर सेरम से इंपावर्ड नहीं था तो अगे बढ़ दें नमबर 6 की तरफ नमबर 6 पह हमारे पास जॉन वॉलकर तो जॉन वॉलकर एक युएस आर्मी कैप्टन था जिसे कि नेक्स्ट कैप्टन अमेरिका बनने के लिए चूज किया गया था बट अपने साइड कीक लेमार की डेथ और सुपर सोलजर से कंटिनुवसली हारने के बाद इस बंदे ने खुद को सुपर सोलजर सेरम से इंजेक्ट किया और इसके पास भी हाइटनेट फिजिकल एबिलिटीज आगी जॉन वॉलकर फैलकॉन और बक्की को अच्छी खासी टकर दे पाया था और बाकी सुपर सोलजर उसको बड़े असानी से मार भी पाया था अपनी आर्मी ट्रेनी को सुप मेडल आफ ओनर मिले थे और एक परफेक्ट सोलजर था इसके अलावा वॉलकर एक परफेक्ट मार्क्समैन भी है और एक जीनिस लेवल इंटिलेक्ट भी रखता है और यही जीज उसे नेक्स्ट केप्टैन अमेरिका बनने के लिए एक परफेक्ट केंडिडेट बनाती है फ पूर अब गाता है पता है तो अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दू कि एक अपदर का सबसे भाला इसके एंगल से परफेक्ट नहीं था और नहीं रेड़ सकल कुद एक परफेक्ट केंडिडेट था सुपर सोल्जर सेरम के लिए और इसी के चलते सुपर सोल्जर सेरम ने तो उस पे अपना काम तो किया बढ़ उसका फेस डिस्फिगर हो गया था और इसकी पूरी बॉड़ी रेड क सुपर सोल्जर वन अप देड्लियस्ट एससेंस हैं मार्वल सिनेमाटिक यूनिवर्स का आरनिम जोलो के सुपर सोल्जर सेरम के वर्जिन से इंजेक्ट होने के बाद बगई बार्न्स को हैट्रा के अंडर ट्रेनिंग मिली और हैट्रा उसका माइन कंट्रोल करके उसे अप पास एक मैटल आम भी है जिसे वो एटेक्स और बिलिट्स को रोकने के लिए यूज़ करता है सिवल वार में जब विंटर सोल्जर अपने होश हवास में आ गया तो बक्की ने विंटर सोल्जर का परसोना चोड़ के एक नॉर्मल लाइफ जीने की कोशिश की और आगे चलक की स्टीव रोजोस दे कैप्टैन अमेरिका तो कैप का रोल बहुत लोग प्ले कर चुके है बट स्टीव रोजोस हमारे लिए हमेशे कैप्टैन अमेरिका रहेगा इसलिए मैंने स्टीव रोजोस को दे कैप्टैन अमेरिका कहा स्टीव रोजोस ने प्रूव किया कि वह सु एवेंजियोस का फाउंडिंग मेंबर और लीडर भी रह चुका है, एस कैप्टिय अमेरिका स्टी रोजोस एलियन जेने चितोरी, रॉबोट्स जेने अल्टरन बॉट्स से फाइड कर चुका है, ने कैप्टिय हमेरिका का सिगनीचर वेपन है उसका वाइबरीनियम शील्ड जिसे उससे बैटर कोई यूज नहीं कर सकता, स्टीव रोजोस ने ब्लैक बैंथार विंटर सोल्जर आयरन मैनों रेड्स कलके स्टो टो टो फाइड भी दी ही, अपनी हुमेनिटी की वजह से स्टीव रोजोस मियॉलनिर को लिफ्ट करके एक गॉड बन गया था, बड़ य और एक एक्सपर्ट शील्ड यूजर भी था, तो फाइनली हम आगे है इस लिस्ट के टॉप टो पे, और आप मैंसे बहुत सारे साथ प्राइज़ रह चाहेंगे, नमबर वान और नमबर टू पे जो करेक्टर से उन्हें जानको, नमबर टू पे हमारे पास अबामनीशन, अबामनीशन एके एमल बलॉंस की एक स्पेशल आर्मी स्पेशलिस्ट था, जिसे के हलक के एगनिस्ट फाइट करने के लिए बेजा गया था, बड़ हलक के साथ फाइट में एमल बलॉंस की जोड हो जाता है, और उसको बचाने के लिए गोर्मेंट उस पे सुपर सोल्जर स करती है, और उसे बैनर का रेडियो एक टू बलड भी चड़ा देती है, जिसकी वजह से वो चेंज हो जाता है अबामनीशन में, अबामनीशन हलक के लेवल का बिंग है, और शेप, हाइट और बावस में बहुत हद तक हलक से मैच करता है, अबामनीशन ने इंक्रेडिबल ह हलक मुई में हलक को फिजिकले और पावर किया था, और कार्ज और बिल्डिंग्स को इजली डिस्टोई कर पारा था अपने पंच से, हलक के साथ फाइट में उसने पूरे हारलम को डिस्टोई कर दिया था, अबामनीशन हाइज जंप से ट्रैवल और टाइम के साथ साथ पर कौन सा character या कौन सा सुपर हीरो होगा जल्दी से comment करो सो finally number 1 पर हमारे पास हम सब का favourite hulc सु Bruce Banner MCU में सुपर सोल्दर सर्म से ही hulk में trance-wam हो गया था General Ross ने Bruce Banner को सुपर सोल्दर सेर्मको recreate करने के लिए project rebirth में काम करने के लिए बुलाया था पर बैनर को ये नहीं पता था कि गोवर्मेंट सुपर सोलिर सेरम को रिक्रेट कर रही है उसे लगा कि वो कोई रेडिशन को खदम करने के लिए सेरम बना रहा था वो सेरम बनते ही डॉक्टर ब्रूस बैनर ने उसे सबसे पहले खुद पर यूज किया बिना ये जाने कि वो एक्चुली सुपर सोलिर सेरम था और ब्रूस बैनर चेंज हो गया एक एंगरी मॉंस्टर हल्क में इसके पास लिमिटलेस विजिकल स्ट्रेंग तो डूरेबिल्टी आ गई अब सुपर सोलिर सेरम तो स्टीव रॉजोस बकी बान्स ने भी यूज किया तो वो तो हल्क में चेंज नहीं हुए तो इसका रीजन था कि ओरिजनल एक्सपरिमेंट में वीटा रीज को यूज किया गया था ब्रूस बैनर ने जो सुपर सोलिर सेरम बनाया उसमें गामा रीज यूज की गई थी जिसकी वज़ए से ब्रूस बैनर हल्क में चेंज हो गया और कैप्चर अन ने डाउट हल्क एमस्यू का सबसे पाउर्फुल और स्टॉंग स्टॉंग सॉलजर है क्योंकि यह बंदा एलियन शिप्स को अपने पंचस में डेर कर सकता है सकार का चेंपियन बनने में से ज्यादा टाइम नहीं लगा गॉड्स को टकर दे चुका है और इस प्रिटी गॉ वीडियो आने तक अब हमारे टॉप टैन एविंजर सिंग एमसी यू और टॉप टैन विलेंज पर बनिये हमारी वीडियो को इंजॉय कर सकते हो